September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot Lovers111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। आज बहुत ही न्यू नया टॉपिक लेकर मैं आप सभी के लिए आई हूँ और शायद इस टॉपिक पर रीडिंग पहले कभी किसी ने की भी नहीं है गाइस, ठीक है। तो आज की रीडिंग का टाइटल क्या है गाइस? आज की रीडिंग का टाइटल है कि आप आपके पर्सन की पसंद हो या फिर ऑप्शन, यानी कि आप आपके पर्सन की चॉइस हो या फिर ऑप्शन। ऑप्शन का मतलब हमेशा विकल्प होता है, है ना। तो आज हमें रीडिंग से ये पता चल जाएगा कि आपको आपके पर्सन ने अगर चुना है, आपके साथ रिलेशनशिप में अगर वो आए हैं तो आपको पसंद करके आए हैं, आपसे प्यार करके आए हैं, सच में आपके लिए उनके मन में चाहत थी इसीलिए आए हैं, या फिर आप सिर्फ उनके लिए एक ऑप्शन थे, एक विकल्प थे, यानी कि सीधा साधा लफ्ज़ों में कहा जाए तो आप उनके लिए एक बस टाइम पास थे, वक्त बिताने का एक ज़रिया थे, या फिर ये इंसान सच में आपसे प्यार करता था और किसी प्रॉब्लम की वजह से आपकी ज़िंदगी से गया है, है ना। तो ये जानना बहुत ज़्यादा जो है इम्पॉर्टेंट होता है गाइस, क्योंकि हमारी ज़िंदगी कोई खिलौना नहीं होती कि इंसान उसे ऑप्शन समझकर खेल कर चला जाए, है ना। तो साफ-साफ पता चल जाएगा गाइस, है ना, कि उनके जाने के पीछे की वजह क्या थी। सच में ये इंसान अगर आपसे प्यार करता था तो क्या इनको इतना मजबूर कर दिया गया कि उनको आपकी ज़िंदगी से प्यार होते हुए भी चले जाना पड़ा, या फिर वो जब आपकी ज़िंदगी में आया था तब उन्होंने जो है आपके साथ बस एक दिल लगी की वजह से वो आए हैं, है ना, बस दोस्तों को दिखाने के लिए आपको प्रपोज किया है, या बस कुछ समय जो है टाइम पास करने के लिए आपकी ज़िंदगी में आए, यानी कि विकल्प की तरह, है ना, कि उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस थे, बस खेल खेल में आपकी ज़िंदगी में चले आए और खेल खेल में चले गए। तो आज इस रीडिंग को हम देखते हैं और बहुत ही यूनिक टॉपिक है और इससे कई सवालों के जवाब भी हमको मिलने वाले हैं। ध्यान दीजिए कि कल वो जो इंसान था वैसा आज हो या कल होने वाला है, ऐसा नहीं होता है, चेंजेस होते रहते हैं इंसान के एनर्जीज में। तो हम ये भी देखेंगे कि अगर आप उनके लिए विकल्प थे तो क्या अभी प्रेजेंट सिचुएशन में उनके मन की भावनाएं आपके लिए बदली है, क्या उनको रिग्रेट हुआ है, क्या उनको पछतावा हो रहा है कि उन्होंने आपकी ज़िंदगी को जो है एक विकल्प की तरह देखा है। तो चलिए कुछ भी निकल कर आता है, फ्यूचर और प्रेजेंट भी हम देखेंगे पास्ट के साथ साथ, ठीक है। तो पायल आपको उस इंसान के नाम के नाम का जो राशिफल होता है या किसी भी तरीके से आप राशिफल को सेलेक्ट कर सकते हो, या नाम के हिसाब से या सन मून राइजिंग के हिसाब से भी आप उनके ज़ोडिएक साइन को सेलेक्ट कर सकते हो गाइस। तो पाइल नंबर वन में है तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius और पाइसेस। ये है हमारा पाइल नंबर वन और इसमें है ब्लू स्टोन, ब्लू कलर का स्टोन भी है, आप इसे भी सेलेक्ट कर सकते हो। पाइल नंबर टू में है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या। मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo और वर्गो। और इसमें है येलो स्टोन, तो येलो पाइल के साथ येलो स्टोन है, ब्लू पाइल के साथ ब्लू स्टोन है। तो गाइस फटाफट से पॉजिटिव एनर्जी में रहिए और अपनी पाइल को कर लीजिए सेलेक्ट, ताकि आपके जो अनआंसर्ड क्वेश्चंस हैं आपके मन में, जो सवाल है उन सवालों के जवाब आपको मिल सके और थोड़ी सी क्लैरिटी, क्लैरिफिकेशन आपको हो जाए, ठीक है। सो गाइज आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। यह है हमारा पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी सेलेक्ट किया तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। गाइज इस रीडिंग की शुरुआत सबसे पहले हम यूनिवर्स से ही करेंगे, यूनिवर्स की तरफ से ही करेंगे। देखते हैं यूनिवर्स को क्या लगता है कि आप इस इंसान के लिए विकल्प थे या आप इनकी पसंद थे, है ना, या फिर हो अभी भी। सिजोफ्रेनिया और साइलेंस की एनर्जी निकल कर आई है, दो कार्ड साथ में आए हैं। नंबर टू और नंबर सेवनटीन इंपॉर्टेंट हो सकता है आज के रीडिंग में। Pile number one, <clears throat> isolation, wow <laughs> एक और एक्सपीरियंसिंग, तो नंबर थ्री और नंबर थ्री आज इंपॉर्टेंट है, डबल निकल कर आया है। साथ में नंबर टू और नंबर सेवनटीन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। हो सकता है कि ये आपके पर्सन की एनर्जी है, आपके पर्सन का बर्थ डेट है, बर्थ मंथ है, या फिर आपका बर्थ डेट या बर्थ मंथ भी हो सकता है नंबर सेवनटीन के अलावा, ठीक है। तो गाइज ये चार कार्ड्स मैंने ले लिए हैं। इन चार कार्ड्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगी, डिटेल में रीडिंग करेंगे। सबसे पहले हम टैरोट से कार्ड्स निकाल लेते हैं ताकि हमें कुछ सवालों के जवाब क्लियर हो जाए, क्लैरिटी हमें मिले, है ना। मैंने आपसे कहा था ना गाइस कुछ देर पहले कि कल जो इंसान था उनका कर्मा कल कैसा था, आज वो बदल जाएगा, कल भी वो बदलेगा। तो इंसान हमेशा एक एनर्जी में तो टिकता नहीं है, रहता नहीं है। उसीलिए यहाँ पर देखिए आइसोलेशन की एनर्जी मुझे नज़र आती है, है ना। कुछ बदलाव है, कुछ चेंजेस है डेफिनेटली।
आपकी एनर्जी आई है nine of pentacles, four of cups, seven of swords. ओहो, <laughs> लवर्स की एनर्जी आ गई है गाइस। वाओ, लवर्स की एनर्जी आई है और बॉटम में जो है मून का कार्ड आया है, मून। चलिए दूसरे डेक से भी चार कार्ड्स निकालेंगे और वहां से भी बॉटम देखेंगे, ठीक है। क्या लगता है आपको, इस इंसान ने आपको पसंद किया है या बस आप इनके लिए एक ज़िंदगी में आगे बढ़ने का एक ज़रिया थे या एक सीढ़ी की तरह आपको इस्तेमाल किया इस इंसान ने अपनी अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। और ज़रूरतें बहुत टाइप की होती है, है ना। अकेलेपन का जो ज़रूरत है उसे पूरा करने के लिए, या फिर फाइनेंशियल ज़रूरतें पूरा करने के लिए, या फिर फिज़िकल ज़रूरतें पूरा करने के लिए, है ना, या फिर इमोशनल नीड्स पूरा करने के लिए। तो ज़रूरतें इंसान की बहुत सारी होती है। आपको क्या लगता है? थोड़ी सी कंफ्यूजिंग एनर्जी हो सकती है क्योंकि यहाँ पर आपको सेवन ऑफ सोर्ड्स तो नजर आ ही रहा है, साथ में लवर्स का कार्ड भी आ गया है ना। तो बहुत ज़्यादा ये जो है कंफ्यूजिंग करने वाली एनर्जी है आपके लिए, आपको ऐसा लग रहा है ना। इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी, तो डिटेल में देखिए रीडिंग को, समझिए कि कल ये इंसान कैसा था और आज ये इस इंसान की भावनाएं कैसी है। एक्सपीरियंसिंग का जो है मैसेज यहाँ पर आया है गाइज, इस मैसेज को ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। कहीं ना कहीं ये अनुभव को दिखा रहा है ना, तो अनुभव जब भी आता है रीडिंग में तो ये जो है कर्मा से जुड़ा हुआ एनर्जी होता है, ठीक है। अनुभव इंसान क्यों करता है? ताकि कुछ लेसन्स मिले, कुछ पार्ट सीखे हम, है ना। तो पार्ट सीख रहा है ये इंसान, तो कहीं ना कहीं मुझे कर्मा की बू आ रही है, कार्मिक लेसन्स की बू आ रही है। फोर ऑफ पेंटिकल्स आया है, nine of wands, wow guys मुझे सिर्फ दो कार्ड चाहिए थे, पर यहाँ पर देखिए एक कार्ड एक्स्ट्रा निकल कर आया है, इसे लेंगे हम, ठीक है। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी आई है, हेरोफेंट आया है, टू ऑफ सोर्ड्स आया है और बॉटम में हमें नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी मिल चुकी है। नाइन ऑफ कप्स, कितने बेहतरीन कार्ड्स आए हैं गाइज। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि साइन और एलिमेंट यहाँ पर कौन कौन से मेजर निकल कर आए हैं। तो आज की रीडिंग में गाइज हायरोफेंट यानी कि टॉरस की एनर्जी और इसके अलावा पाइसेस की एनर्जी और जेमिनाई बहुत स्ट्रांग निकल कर आया है मेजर अरकाना से, समझ गए। इसके अलावा यहाँ पर अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, वाटर साइन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, air sign Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। साथ ही साथ बहुत कम लोगों के लिए फायर साइन भी है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। तो गाइज इस इंसान के इस एनर्जीज को देखकर आपको क्या लगता है कि इस इंसान के इस इंसान की आप पसंद थे, पसंद करके आपको इस इंसान ने पसंद किया और आपके साथ रिलेशनशिप में रहे हैं, या फिर इन्होंने बस आपके आपके साथ जो है टाइम पास किया है, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आए थे? क्या है इस इंसान की भावनाएं? तो मैं देख रही हूँ एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया है इस इंसान के कर्मा में ना, इस इंसान के इस इंसान के हाथों की लकीरों में, किस्मत की लकीरों में ना एक ऐसा शिफ्ट आया है जिसने पूरे एनर्जीज को ही चेंज करके रख दिया है। क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि पास्ट में ये इंसान कुछ और था, जब आपके साथ रिलेशनशिप में ये इंसान थे तब ये कुछ और था, और आज की जो प्रेजेंट सिचुएशन है, करंट एनर्जीज है, यहाँ पर मुझे बहुत बड़ा बदलाव इनकी एनर्जीज में नजर आ रहा है गाइज। और ये इसलिए हो रहा है कि कार्मिक कुछ शिफ्ट हुआ है, समझ गए। कार्मिक कुछ शिफ्ट इस इंसान के साइकिल में हुआ है, किस्मत जो है इस इंसान की बदली है, इनकी भावनाएं बदली है, इनका जो है कैरेक्टर बदला है, इनकी फीलिंग्स बदली है, आपको देखने का इनका नजरिया बदला है, सब कुछ अभी जो है बदला हुआ नजर आता है। तो चलिए सबसे पहले पास्ट की बातें करते हैं। पास्ट में तो ये गाइज आपका ये जो पोर्शन है ना आपकी जिंदगी में जो आया था, ये हंड्रेड परसेंट ये आपके जिंदगी में ऑप्शन बनकर ही आया था, आपको एक ऑप्शन की तरह ही इन्होंने देखा था। क्योंकि जब भी मैंने आपसे कहा है ना गाइस कि सात के कार्ड से हमेशा सतर्क रहने की जरूरत होती है, और सात का कार्ड यहाँ पर आया है और पाँच का कार्ड भी जो है जब रीडिंग में आता है तो पाँच और सात की जो एनर्जी होती है ये हमेशा या तो धोखे को दिखाती है या फिर तकलीफों को दिखाती है, दर्द को दिखाती है। तो यहाँ पर दोनों ही चीज आ गई है, ठीक है। तो अब देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स की इस एनर्जी को अगर मैं देखूं तो साफ साफ नजर आ रहा है कि इस इंसान ने जो है आपको हंड्रेड परसेंट ऑप्शन ही बनाया है, क्योंकि जो इंसान ऑप्शन बनाता है वो इंसान ही धोखा देता है। You know अगर इन्होंने उस वक्त आपके साथ आप, आपकी भावनाओं को समझा होता, आपके दर्द के साथ ये इंसान कनेक्ट हो पाए होते, आपके बार बार समझाने पर ये इंसान अगर सुधर गया होता, तो इस इंसान को उस वक्त ना परवाह ही नहीं थी कि आप इनको किस चीज़ के लिए रोक रहे हो, किस चीज़ के लिए आप टोक रहे हो, आप किस चीज़ से हर्ट हो रहे हो, इनके किस कार्य की <clears throat> वजह से आपका दिल दुख रहा है, रिलेशनशिप पे उसका असर पड़ रहा है। तो बहुत बार समझाने के बाद भी ये इंसान you know अपने इन करतूतों से रुका नहीं। कहने का साफ मतलब है कि इनको आपके साथ रिलेशनशिप की परवाह बिल्कुल नहीं थी, यानी कि आप जाओ भी तो जाओ, रिश्ता टूटे भी तो टूटे, रिश्ते में जहर घुले भी तो घुले, क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे पास जो है मैं भागकर कहीं और चला जाऊंगा, मैं किसी और ऑप्शन को चुन लूंगा। तो साथ का एनर्जी ही ऑप्शन वाला एनर्जी होता है। साथ में सेवन ऑफ सोर्ड तो और भी भयानक एनर्जी होती है, जहां पर देखिए बार बार टॉक्सिक रिलेशनशिप को बनाते जाना होता है। ये इंसान टॉक्सिक मतलब जहरीला रिश्ते को बनाता चला गया है ना। तो डेफिनेटली या तो इनके पास ऑप्शंस थे या ये आपको वैल्यू नहीं दे पा रहे थे, आपकी बातों को you know ये इंसान हल्के में ले रहे थे। इनको इस बात की परवाह नहीं थी कि मेरे ऐसे करने से रिश्ता जो है टूट रहा है, इंसान के मन में जहर घुल रहा है, मेरे वजह से ये मेरा जो पार्टनर है वो परेशान हो रहा है, तो मुझे रुक जाना चाहिए, मुझे अपनी गलतियों को सुधार लेना चाहिए। तो बिल्कुल डेफिनेटली जब ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आया था तो एक शायद एक ऑप्शन ही इन्होंने सोचा था you know कि टाइम पास करेंगे और निकल लेंगे, है ना। तो इस तरीके से, और ये इसलिए हुआ है क्योंकि आप ध्यान दीजिएगा, इस आपको ध्यान देना है कि एक्सपीरियंसिंग की ये जो कार, ये जो एनर्जी आई है, ये बहुत सारी चीज़ें बयां कर रही है। इनको कुछ चीज़ों का अनुभव करवाना था ईश्वर को, you know ये कर्मा का कुछ पार्ट था जो यहाँ पर ये इंसान कर रहा था, you know कि और कर्मा का जब चल रहा होता है, कर्मा जब काम कर रही होती है उस वक्त इंसान को आप चाहे जितना समझा लो, जितना आप उनके दिमाग पर you know चीज़ों को आप इनको सुधारने की कोशिश कर लो, इंसान सुधरेगा नहीं, क्योंकि कर्मा को जो है इनको कुछ अनुभव देना है, साथ ही साथ आपको भी कुछ चीज़ों का एक्सपीरियंस करवाना था, ठीक है। तो इसी वजह से ये इंसान तब आपकी वैल्यू नहीं समझ पाया। ये इंसान जो है देखिए आपके, आपको हर तरीके का ये इंसान दर्द देता चला गया। सेवन ऑफ सोर्ड्स की इस एनर्जी से समझ में आता है। और क्यों किया है उसका जवाब यहाँ पर यह है कि अभी, अभी जो है इनको आपके साथ जुदाई का एक्सपीरियंस करना था, है ना। इन्होंने आपको जो धोखा दिया है उसका एक्सपीरियंस करना था, इनको दर्द एक्सपीरियंस करना था, आपके बिना जिंदगी काटनी है तो कैसे कटेगी, वो सारी चीज़ें भी इनको अनुभव करवानी थी, इनको सुधरना भी था, है ना। तो इसी वजह से पास्ट में जो है ये इंसान आपको ऑप्शन की तरह देखता आया है, ताकि आज इनको वो सज़ा मिले, आज इनको आपकी वैल्यू समझ में आए, रिश्ते की कदर हो सके। समझ गए? तो पहले तो टोटली ये ऑप्शन वाली ही रीडिंग नजर आती है। अब देखिए ऑप्शन के पीछे इन्होंने क्या आपके साथ बहाने लगाए हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ, है ना, कि इनको ये इंसान टाइम पास कर रहा था आपके साथ, you know बहुत बुरे तरीके से टाइम पास कर रहा था, और इन्होंने आपसे ये कहा है, डेफिनेटली बहाने इनके ये रहे हैं कि मुझे जो है कमिटमेंट से डर लग रहा है, या मैं तुम्हारा साथ नहीं दे पाऊंगा, तुम्हारे और मेरे बीच में बहुत प्रॉब्लम्स है, या फिर आपसे ये भी कहा होगा कि तुम मुझे बहुत कंट्रोल करते हो, you know कि कंट्रोलिंग एनर्जी है, हर चीज़ पर तुम मुझ पर शक करते हो, हर चीज़ पर तुम मुझ पर डाउट करते हो, तुम कभी मेरे प्यार पर भरोसा ही नहीं कर पाए। तो इस तरीके का जो है एक ब्लेम गेम, जो एक इल्ज़ाम लगाने की जो एक प्रवृत्ति होती है ना, वो इल्ज़ाम मुझे लगता है कि इन्होंने आप पर ही लगाए हैं। और हमेशा ये इंसान जो है आपका साथ देने से हमेशा ये इंसान डरा है या फिर घबराया है। कमिटमेंट को लेकर इन्होंने बहुत सारी वजह आपको दी होगी, है ना, कि कमिटमेंट मुझे नहीं देना है या कमिटमेंट मैं देने की स्थिति में नहीं हूँ। तो कमिटमेंट को लेकर ही जो है इस इंसान ने बार बार इस रिश्ते को जो है इस रिश्ते में आपको तड़पाया है, ऐसी एनर्जीज मुझे नज़र आती है। तो क्योंकि मून का ये कार्ड ये भी दिखाता है कि बहुत सारी चीज़ें इन्होंने आपके साथ छुपाई है, लुका छिपी बहुत हुई है इस रिलेशनशिप में, है ना। बहुत सारी चीज़ों को छुपाना है, बहुत सारी चीज़ों में झूठ बोलना है, आपको जो है गुमराह करना है, अंधेरे में रखना है, है ना। तो ऐसी हरकतों से ये इंसान कभी बाज नहीं आया है। तो कहीं ना कहीं कमिटमेंट का फोबिया भी इनकी एनर्जीज में नजर आ रहा है गाइस, ठीक है। अब बात करते हैं प्रेजेंट सिचुएशन की, ठीक है। पास्ट की मैं बातें आपको बता चुकी हूँ कि पास्ट में तो ये रिलेशनशिप बिल्कुल एक ऑप्शन की तरह ही नजर आया है मुझे, हालांकि सोलमेट का कनेक्शन आया है और सोलमेट का कनेक्शन होने का मतलब ये नहीं होता कि इंसान गलतियां नहीं करता, इंसान धोखे नहीं देता, है ना। कुछ सोलमेट के लिए मैं यहाँ पर ये भी कह दूँ कि कुछ सोलमेट के लिए वाकई ये एक शायद जेन्युइन प्रॉब्लम भी थी, है ना, कि ये इंसान वाकई में जो है आपको धोखा देना नहीं चाहता था, पर वाकई में इनकी परिस्थिति ऐसी थी कि ये आपका साथ नहीं दे पाए, है ना, प्यार होते हुए भी साथ नहीं दे पाए, क्योंकि सोलमेट का कार्ड भी यहाँ पर आया है। पर ज़्यादातर केसेस में मुझे ये ऑप्शन वाली एनर्जी ही नज़र आई है आज की रीडिंग में, ठीक है। तो प्रेजेंट सिचुएशन में अगर मैं देखूँ तो गाइज ये इंसान बहुत ज़्यादा खामोश नज़र आता है, क्योंकि साइलेंस का यहाँ पर जो <clears throat> एनर्जी आया है यूनिवर्स की तरफ से, ये एनर्जी हमें बता रही है कि इस इंसान ने जो है एक ऐसा रास्ता चुना है, you know आपके और इनके बीच में जो दूरी आई है, दूरी के पीछे की वजह जो है एक मैक्सिमम साइलेंस ही नज़र आता है। अगर चुप चुप्पी इन्होंने बहुत ज़्यादा अपने लाइफ में लागू कर रखी है, कम्युनिकेशन को लेकर जो है आप दोनों के बीच में बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर नजर आती है। कम्युनिकेट ये इंसान नहीं कर रहा, बात आपसे नहीं कर रहा, अपने मन की बातों को आप, आप तक पहुंचा नहीं रहा, तो कहीं ना कहीं एक इस रिश्ते में एक बहुत जो है सन्नाटा मुझे नजर आता है गाइज, ठीक है। तो ये कार्ड ये भी बताता है कि ब्लॉकेजेस आपके आप दोनों के रिलेशनशिप में जो मेन ब्लॉकेजेस है वो साइलेंस को लेकर ही है, चुप्पी को लेकर ही है। तो ना आप इनसे बात कर रहे हो और ना आपके पर्सन आपसे बात कर रहे हैं ना। तो अभी प्रेजेंट सिचुएशन में एक, एक गहरी गहरा सन्नाटा या गहरी चुप्पी ईश्वर को आपके जो है पर्सन की एनर्जी में नजर आती है। और सिजोफ्रेनिया का जो नंबर टू वाली एनर्जी आई है, ये अभी भी ये बताती है कि आपके पर्सन दो किस दो किश्ती में सवार है, दो नाव पर सवार है, जहाँ पर जो है एक एक ये सिजोफ्रेनिया एक तरीके का जो है फोबिया होता है, एक तरीके का डर होता है, है ना। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन की ज़िंदगी में मैं देख पा रही हूँ कुछ चीज़ें अभी भी समाधान नहीं हुई है, कुछ चीज़ों को लेकर ये इंसान अभी भी घबराहट में है, चयन नहीं कर पाना, सही मार्गदर्शन इनको नहीं मिल पाना, सही गाइडेंस या सही फैसला नहीं ले पाना, इनको जो है एक डर सता रहा है इनके मन में। इस ये डर जो है किस चीज़ को लेकर है, है ना, ये भी हम बाद में क्लियर क्लेरिफाई आपको करने की कोशिश करेंगे। तो अभी की जो हालत है, इस हालत में जो है ये इंसान अभी डरा हुआ है गाइस, क्योंकि यहाँ पर मून का कार्ड भी इनके डर और फोबिया को दिखाता है, वहीं सिजोफ्रेनिया भी इनके मन के अंदर के डर जो है डर या फिर गलतफहमियों को दिखा रहा है ना। आइसोलेशन की एनर्जी आई है, साफ साफ बताती है कि ये इंसान डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी से अभी चला तो गया है, है ना। चाहे आपको बहुत सारा आपको पेन देकर गया है, है ना। पर ये इंसान अभी बहुत अकेलेपन का जो है शिकार हुआ है, अकेलेपन की एनर्जी, अकेलेपन में एक घुटन है, अकेलेपन में रो रहा है ये इंसान, अकेलेपन में तड़प रहा है ये इंसान, अपने उस एक्सेल से बाहर नहीं निकल पा रहा है। ये दोनों ही एनर्जी फोर ऑफ पेंटिकल्स और आइसोलेशन कहीं ना कहीं एक दूसरे की तरफ इशारा कर रही है कि ये इंसान अंदर से रो रहा है, अंदर से घुटन महसूस कर रहा है, अंदर से इनको अपनी गलतियों का रियल, रियलाइजेशन भी है। क्यों रियलाइजेशन है? क्योंकि एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव इनको करवाया गया है, है ना। जो जो इन्होंने, जो भी इनके, इनकी तरफ से हुआ है, आपको जो भी दर्द इनकी तरफ से मिला है, उन सारी चीज़ों का अनुभव अब आपके पर्सन की बारी है कि उनको मिले, वो तड़पे, वो आपको, आपको मिस करे, वो आपके, आपकी कदर करे, ठीक है। तो अनुभव करवाने के लिए भी ये सारी चीज़ें हुई है। आपके पार्टनर अब, आपके पार्टनर में अब मेजर चेंजेस मुझे नजर आए। हाँ, डर वहीं पर है, डर है, पर आपके वो देखने का जो इनका तरीका है, आपको महसूस करने का जो तरीका है और इस प्यार की वैल्यू करने का जो एक तरीका है, उसमें जो है चेंजेस डेफिनेटली आए हैं। ये इंसान अभी बिल्कुल देखे लिमिट में है, ये इंसान अपनी लिमिट को क्रॉस नहीं कर रहा, क्योंकि जिस दिन लिमिट को क्रॉस करेगा उनकी ये चुप्पी टूट जाएगी गाइज। वो आपके साथ बात करेंगे, कम्युनिकेशन जो यहाँ पर इन्होंने ब्लॉक कर रखी है वो कम्युनिकेशन आपको मिलेगी, पर इन्होंने अभी अपने आप को बिल्कुल एक्सेल के अंदर कह लीजिए अपने आप को कठोर बनाकर ये प्रेजेंट हो रहे हैं, लिमिट में रह रहे हैं, अंदर ही अंदर तो जो है दर्द नजर आता है। फोर ऑफ पेंटिकल्स भी ये बता रहा है कि ये आपको लेट गो नहीं कर पा रहे, भूल नहीं पा रहे हैं, आपसे दूर नहीं हो पा रहे हैं, है ना। और ये इंसान जो है अंदर ही अंदर एक, एक बहुत बड़े जो है ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा ये इंसान चेंज हो रहा है, बदल रहा है, समझ गए। तो पहले अगर आप देखोगे तो इस, इस इंसान ने आपको सिर्फ एक ऑप्शन की तरह देखा था, ऑप्शन की तरह ही आपको चुना था, ऑप्शन की तरह ही आपको ट्रीट किया था, इसी वजह से कभी आपकी वैल्यू नहीं हुई है। पर अगर आप देखोगे तो एनर्जी कैसे शिफ्ट हुई है, है ना। अब जो है इस इंसान को आपकी परवाह है, इस इंसान को आपकी ज़रूरत है। ये दोनों ही कार्ड्स आप देख लो, ये दोनों ही कार्ड्स बताते हैं कि इनकी ज़रूरत में जो है आप शामिल हो, है ना। ये आपको किसी भी कीमत पर जो है अपने, अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपनी फीलिंग से, अपनी सोच से जो है निकाल कर बाहर नहीं फेंक पा रहे हैं, लेट गो नहीं कर पा रहे, समझ गए। अब देखिए इसी वजह से हम कहते हैं ना कि इंसान की हर चीज़ बदलती है, पाइल नंबर वन, है ना। आपको यकीन हो ना हो, है ना, हर सिचुएशन हमेशा एक जैसा ठहर कर नहीं रहता है, ठहर कर नहीं रहता है, समझ रहे हो ना। तो वही चीज़ यहाँ पर इस रीडिंग में देखने को मिली है हमें। नाइन ऑफ वैंड्स की एनर्जी भी बताती है कि इनको बहुत जो है बुरा महसूस हो रहा है, ये इंसान जो है अंदर से टूट सा गया है। ये इंसान जानता है, है ना, कि फेलियर अगर हूँ, आज अगर मैंने कुछ खोया है, है ना, आज अगर मैं, मैं अकेला हूँ तो इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे के कारण है मेरी खुद की बेवफाई, या है ना, उस वक्त अगर मैंने रिश्ते को जो है सीरियसली ले लिया होता, इनकी बातों को मैंने सीरियसली जो है अप्लाई कर लिया होता, तो आज जो है मुझे इस रिश्ते को खोना नहीं पड़ता, उस इंसान को खोना नहीं पड़ता, हारना नहीं पड़ता, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है आपके पर्सन के माइंड में अभी बहुत बुरी तरीके से घर कर गई है और कचोट रही है इस इंसान को you know तो कहीं ना कहीं देखे जो कल तक जो इंसान आपको ऑप्शन की तरह देख रहा था, आज मैं देख रही हूँ कि इस इंसान में इस बदलाव के बाद you know इस स्पिरिचुअल अवेकनिंग के बाद जो है कर्मा के आ, काम करने के बाद कर्मा ने क्लियरेंस दे दी है गाइज, ठीक है। कर्मा आपको दे दिया गया है, आपके पोषण का जो है अब अनुभव बटोरने का समय है, इनको जो है ये सारा दुख दर्द झेलने का समय इनका चल रहा है अब, क्योंकि इन्होंने आपको वो सारी चीज़ें दी है, विरासत में दे दी है, है ना। तो अब वहाँ यहीं पर आपके पोषण भी वो, वो सारी चीज़ें भुगत रहे हैं। अब देखिए गाइस, टू ऑफ सोर्ड्स और ये सिजोफ्रेनिया सेम एनर्जी निकल कर आई है, जहां पर मैंने आपसे कहा था कि कंफ्यूजन, डाउट और डर की भावना इनके मन में इस रिलेशनशिप को लेकर अभी भी कहीं ना कहीं नजर आती है। तो साथ ही साथ देखिए गाइस, एनर्जी ऐसे चेंज हुई है। कल ये आपको ऑप्शन की तरह देखता था, पर आज मैं देख रही हूँ कि एक्सपीरियंस करने के बाद ये इंसान जो है आप में अपना ट्रू सोलमेट ढूंढने की कोशिश कर रहा है। इस इंसान के मन में आपके लिए एक वास्ट चेंज आया है, ड्रामेटिक चेंज आया है, समझ गए। एक, एक बेवफा इंसान आज आपसे प्यार कर रहा है, एक बेवफा इंसान आज आपको मिस कर रहा है, एक बेवफा इंसान को ऐसा लग रहा है कि आप इनकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट हो, है ना। ये आपसे प्यार करते हैं क्योंकि इनको आपकी कमी महसूस हो रही है, इनको आपका सच्चा प्यार का अनुभव हो चुका है, इनको आपकी वैल्यू पता चल चुकी है और ईश्वर ने एक बहुत बड़ा जो है योगदान किया है इनके, इनको जो है चेंज करके, इनके, इनकी बिहेवियर में बदलाव लाकर। तो ये इंसान पहले का इंसान नहीं रहा गाइस, क्योंकि हमें स्पिरिचुअल अवेकनिंग की यहाँ पर हायरोफेंट का कार्ड आ गया है, समझ गए। तो बदल, बदलाव हो रहा है, इस इंसान में चेंजेस हो रहे हैं, समझ गए। और चेंजेस बहुत पॉजिटिव वे में आपके पर्सन के एनर्जीज में हुए हैं। तो आज मैं देख रही हूँ कि ये इंसान आपको पसंद करने लगा है, ये इस इंसान के लिए आप इनकी एक ज़रूरत बन गए हो, आप इनकी पसंद बन गए हो, ठीक है। सेपरेशन के बाद और जो है एक्सपीरियंस करने के बाद ये चीज़ें हुई है गाइस, ठीक है। तो पास्ट की बातें जो भी हुई थी, पास्ट इज पास्ट, पास्ट अब पास्ट बन चुका है गाइज। पास्ट की बातों को लेकर ये इंसान रिग्रेट भी महसूस कर रहा है, फील भी कर रहा है। और मुझे आज पता चल रहा है गाइज इनकी एनर्जीज को देखकर that this person definitely is going to choose you. ये इंसान अब आपको चूज करने वाला है, ये आपको, आप इनका एक चॉइस बन गए हो। अब, अब आपकी रीडिंग में मैं बता रही हूँ कि आप इनकी एक चॉइस बन गए हो, क्योंकि ये इंसान आपसे सच में जो है रियल लव करने लगा है, रियल फीलिंग्स इस इंसान की है। और ये इसलिए हुआ है कि ईश्वर चाहते हैं कि इनको आपकी कदर हो, ईश्वर चाहते हैं कि आप दोनों का सफ़र एक साथ हो, ईश्वर चाहते हैं कि ये इंसान सुधरे, ईश्वर चाहते हैं कि ये इंसान बदले, ठीक है। तो इसी वजह से हायरोफेंट यहाँ पर आया है गाइज। और हायरोफेंट के आते ही एनर्जीज कैसे बदली है आप देख लो। मैं देख पा रही हूँ कि जो इंसान अभी भी घबराहट में है, जो इंसान अभी भी आपको, आपको जो है कमिटमेंट नहीं दे पा रहा है, जो इंसान अभी भी आपसे आकर ये नहीं कह पा रहा है कि मुझे तुम्हारे साथ की ज़रूरत है, मुझे तुम्हारे प्यार की ज़रूरत है, क्या तुम मेरे बन सकते हो, जो इंसान आज ये नहीं कह रहा है गाइस, बहुत जल्दी ये इंसान आपको एक्सप्रेस भी करेगा, बहुत जल्दी ये इंसान आकर आपको वो सारी चीज़ें वापस लौटाएगा गाइस। क्योंकि हायरोफेंट हमेशा एक, एक प्रॉमिस का कार्ड होता है, यू नो प्रॉमिस को पूरा करने की एनर्जी होती है। हेरोफेंट की एनर्जी जो है आपको आकर कमिटमेंट देने की एनर्जी होती है। तो देखिए कैसे दोनों ही मेजर अरकाना है, है ना, दोनों ही मेजर अरकाना है, जहाँ पर यहाँ पर नजर आता है नहीं देना है, नहीं करना है, तुम्हारा साथ नहीं देना है, तुमसे मैं अलग बेहतर हूँ, मेरी ज़िंदगी की समस्याएं बहुत है। तो वहीं पर जो है हेरोफेंट मेजर अरकाना का दूसरा कार्ड है जो ये बताता है कि अब आपके पर्सन प्रिपेयर हो चुके हैं, अब आपके पर्सन में जो है वो शक्ति आ रही है, इनको जो है इनके इनको टोटली डाइवर्ट किया जा रहा है, इनको इस एनर्जी से, है ना, नेगेटिव एनर्जी से पॉजिटिव एनर्जी की तरफ इनका, इनका जो है डाइवर्ट, डाइवर्सन हो चुका है, घूम चुका है टोटली। ये इंसान 180 डिग्री से घूम रहा है गाइस, समझ गए। तो इसी वजह से गाइस ये इंसान देखिए आपको वो सारी चीजें देना भी चाहता है और देगा भी, देगा भी। हमेशा इंसान इसी एनर्जी में नहीं पड़ा रहेगा गाइस, हमेशा इंसान इसी धोखे की एनर्जी में नहीं रहता है। तभी जाकर हमारे डिक्शनरी में रिग्रेट, पछतावा जैसे वर्ड्स होते हैं। वो वर्ड्स क्यों होते हैं? क्योंकि इंसान में वो चेंजेस होते हैं, है ना। हमेशा चोर चोर नहीं रहता है गाइस, चोर भी साधु बनता है। आपने देखा है एग्जाम्पल हमारे इतिहास से में भरा पड़ा हुआ है, है ना। तो इसी वजह से मैं यहाँ पर अगर नेगेटिविटी यहाँ पर है तो पॉजिटिविटी भी आ रही है। और ये इंसान देखिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है ताकि ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आपको अपना ऑप्शन नहीं बल्कि अपना चॉइस बना, बनाने के लिए आपकी ज़िंदगी में दोबारा आए, क्योंकि आप इनके लिए क्या हो, आप इनके लिए देखिए वो विश हो जो इनकी पूरी नहीं हो पाई, या फिर आपकी विशेष को ये इंसान पूरी नहीं कर पाया। पर अब देखिए किस कदर इनको जो है आपकी वैल्यू समझ में आ रही है। अब ये इंसान आपको अपना विश मांग रहा है, आप इनका एक सपना हो, है ना, जो सपना इस इंसान ने खुद तोड़ा है, खुद तोड़ा है, अपनी ही बेईमानी से तोड़ा है, अपनी ही झूठ से तोड़ा है, अपनी ही जो है गलत हरकतों की वजह से, गलत नीयत या कैरेक्टर की वजह से इस इंसान ने आपके सपने भी तोड़े हैं। पर अब इनको जो है लगता है कि आप ही वो हो, आप ही वो हो गाइस जो इनके, इनके साथ, इनके, इनके साथ हर वक्त हर पल जो है इनके साथ रह सकते हो, इनका साथ दे सकते हो, इनको, इनको प्यार दे सकते हो। तो वो बहुत ब्यूटीफुल ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर नज़र आया है। और देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जी ऑलरेडी रीडिंग में आ चुकी है, जो हमें बता रही है कि आप इनके लिए कैसा, किस जगह पर स्टैंड करते हो। आप परफेक्शन की एनर्जी में हो, आप परफेक्ट एनर्जी में जो है यहाँ पर नजर आए हो इस इंसान को, है ना। तो lovers with nine of pentacles हमेशा परफेक्ट जीवन साथी की एनर्जी होती है कि मुझे इसी इंसान की ज़रूरत है, मैं, मुझे यही इंसान चाहिए, मुझे इसके अलावा किसी और की ज़रूरत नहीं है। पहले मैंने इन्हें ऑप्शन की तरह देखा था, पर अब ये मेरी ज़रूरत है, अब मेरी ये पसंद बन गए हैं। तो इस तरीके से इस इंसान की भावनाओं में मेजर चेंजेस, मेजर बदलाव निकल कर आए हैं, है ना, जो बहुत पॉजिटिव संकेत दे रहे हैं कि इनको अनुभव करवाने के लिए और आपको भी जो है आपके कर्मों को क्लियर करने के लिए, क्लियरेंस देने के लिए ये सारी चीज़ें हुई है। कहीं ना कहीं कार्मिक का भी जो है मुझे नज़र आया है कि आज की रीडिंग कार्मिक वालों के लिए भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि कर्मा चाहे सोलमेट का कर्मा हो चाहे कार्मिक का कर्मा हो, कर्मा से ही जुड़ी हुई आप दोनों की यहाँ पर रीडिंग नजर आई है। अब फाइव ऑफ कप्स जो ज़बरदस्ती निकल कर आया था ये कार्ड, ये कार्ड भी आपसे वही बात बता रहा है, है ना, कि ये इंसान आपको नहीं भूल पा रहे हैं। और क्यों नहीं भूल पा रहे हैं? क्योंकि इन्होंने आपसे जुदाई का अनुभव कर लिया है, है ना। आपके, आपको आपका दिल तोड़कर खुद जो है ये इंसान अभी दुखी है, है ना। ऑफर्स को ठुकरा रहे हैं, इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, वो इसलिए हो रहा है क्योंकि इनमें वो अवेकनिंग हो रही है, चल रही है, ठीक है। मून भी यहाँ पर है और हेरोफेंट भी यहाँ पर है। दोनों ही बातें बताती है कि अभी दो तरीके की सिचुएशन है, दोनों ही मिक्स, मिक्स ऑफ इमोशंस है, है ना। इसमें शिफ्ट, शिफ्ट्स हो रहे हैं, बदलाव हो रहे हैं, टोटली कंप्लीट नहीं हो चुका है, तभी जाकर ये इंसान अभी थोड़े से कंफ्यूजन में है, थोड़े से डाउट में है, पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी में भी आपके पर्सन है। तो डेफिनेटली ये इंसान, इस इंसान के लिए आप कल तक एक ऑप्शन थे, पर आज जो है आप इनकी एक चॉइस हो, पसंद बन गए हो गाइज। और इसी पसंद को जो है पाने के लिए इंसान जो है अपने इन डाउट से, अपने इस डर से डेफिनेटली निकलेगा भी। और हेरोफेंट यही बताता है कि आप दोनों की एक लॉन्ग, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप होने वाली है, कमिटमेंट के साथ मैरिज के भी जो है योग यहाँ पर नजर आते हैं, मैरिज के भी कुछ संकेत हमें यहाँ पर इस इंसान के साथ आपके मिल चुके हैं। समझ गए गाइज? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है। आई होप आपको पसंद आई है गाइस। पसंद आई है तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo with this yellow stone. चलिए गाइस देखते हैं कि आखिर आप आपके पर्सन के लिए महज एक ऑप्शन थे या फिर आप हो उनकी पसंद यानी कि चॉइस, है ना। तो इसी पर आज हम रीडिंग कर रहे हैं गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। सबसे पहले आज मैं यूनिवर्स की तरफ से कुछ मैसेज गाइडेंस निकालूंगी, देखते हैं कि यहाँ से क्या और कैसा निकल कर आता है। सुनने में भी बुरा लगता है गाइस कि आप किसी के ऑप्शन हो या हमें कोई ऑप्शन की तरह ट्रीट करता है, विकल्प की तरह देखता है, है ना, कि जब उनके पास करने को कुछ नहीं है तो आ गए, जब उनके, उनको प्यार करने वाला कोई नहीं है तो आ गए हमारे पास, जब उनका मन भर गया तो चले गए। इसे हम कहते हैं ऑप्शन, है ना। तो आपके पार्टनर आखिर आपकी ज़िंदगी में क्यों आए थे? आपको पसंद करते हुए आए थे, आपको सच में चाहा था उन्होंने, या फिर बस दिल लगी करने के लिए आए थे गाइस? जानना और समझना बहुत ज़रूरी है, है ना। बहुत ही डिफरेंट टॉपिक है और मैं चाहती हूँ कि आप इसे पूरा देखो, समझो।
ध्यान रहे कि हमेशा इंसान एक जैसा नहीं रहता है ना, ये भी आपको ध्यान देना है। हीलिंग, स्ट्रेस, हाँ, इनर वॉइस, बिल्कुल बदलाव है गाइस। पहले जैसा था, क्या था, कैसा था, आई डोंट नो, मुझे नहीं मालूम, पर अभी मैं देख रही हूँ कि बिल्कुल इस इंसान की जो है एक, एक ऐसा सफ़र, एक ऐसा रास्ता इनका अभी स्टार्ट हुआ है जहाँ पर बहुत सारे बदलाव, चेंजेस, क्योंकि इनर वॉइस का कार्ड हमेशा अंतरात्मा से जुड़ा हुआ एनर्जी होता है, है ना। जो बदलाव बाहर नहीं हो रहे हैं बल्कि अंदर हो रहे हैं। स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल तरीके से जो है इनकी ओपनिंग हुई है, दरवाज़ा वो पोर्टल्स वगैरह खुले हैं, है ना। जिनका जो इनका अंधेरापन था, जो इनमें कमियां थी, उन कमियों में जो है कुछ ना कुछ चेंजेस हो रहे हैं, क्योंकि ऊपर देखे हमें टेम्परेंस की एनर्जी यानी कि हीलिंग का कार्ड भी मिला है, है ना। रिपनेस, वाओ, मैच्योरिटी भी है साथ साथ। तो गाइस चलिए, ये रहे वो चार एनर्जीज जो मैंने निकाले हैं टैरोट से। अब मैं सॉरी मैंने यूनिवर्स की तरफ से निकाले हैं, अब मैं टैरोट से भी निकाल रही हूँ कार्ड्स। देखते हैं कि टैरोट को क्या कहना है। यहाँ से तो ऑलमोस्ट हमको चेंजेस वाली अनुभूति मिल रही है, है ना, कि चेंजेस है, बदलाव है, तकलीफ है, स्ट्रेस है, तनाव है, है ना। नंबर नाइन, नंबर सेवन और नंबर टू इम्पॉर्टेंट है आज की रीडिंग में। Pile number two, eight of swords, वही कार्ड निकल कर आ गया, सेवन ऑफ कप्स, <laughs> जो ऑप्शन की ही जो है एनर्जी होती है। बहरहाल सारे कार्ड्स निकल जाएं। King of wands, karmic connection, devil का कार्ड आया है और बॉटम में टू ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है।
हरमेट, वाह, मैंने आपसे कहा था ना कि जो हुआ, जो किया गया, वो सारी चीज़ें अब बदली है गाइस। चेंजेस है, चेंजेस है, ब्यूटीफुल चेंजेस है। Eight of pentacles, page of cups, five of swords और बॉटम में जो है हमारा फोर ऑफ पेंटिकल्स का एनर्जी निकल कर आ चुका है गाइस, देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि इस इंसान के लिए आप महज एक विकल्प थे या ये इंसान आपको पसंद करता था, आप इनकी पसंद थे, है ना, या फिर अभी हो, कैसा है सारा जो घटनाक्रम है, ये क्या निकल कर आया है, क्या हमें बताने की कोशिश कर रहा है। चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आज रीडिंग में वर्गो और कैप्रिकॉन स्ट्रांग है, इसके अलावा एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, water sign Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु, मेष राशि, साथ ही साथ अर्थ साइन भी है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या और मकर राशि। तो सभी के सभी साइन और एलिमेंट मौजूद नजर आते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं, जवाब देते हैं पाइल नंबर टू की, क्या आप इनके लिए बस एक महज एक विकल्प थे जिसका इस्तेमाल करके आपके पर्सन चले गए, मतलब ज़रूरत थी तब तब तक आपका इस्तेमाल किया, चाहे वो किसी भी तरीके से क्यों ना हो, इमोशनली इस्तेमाल कर लिया, फाइनेंशियली कर लिया, फिजिकली कर लिया, है ना, और वो चले गए। या फिर आप इन, इस इंसान की पसंद थे, वो आपसे से प्यार करते थे, आपको पसंद करते थे, इसी वजह से आपकी ज़िंदगी में आए थे। या फिर अभी क्या है, अभी सिचुएशन क्योंकि चेंज होता है, मैंने कहा ना कि इंसान हर पल, हर वक्त, हर घड़ी इंसान के स्वभाव में बदलाव आता है, उनकी अंतरात्मा में बदलाव आता है, उनका जो है जर्नी, उनकी जो ज़िंदगी का जो सफ़र होता है उसमें बदलाव आता है, मैच्योर होता है इंसान, परिपक्व होता है, जो कल तक नादान था वो सारी चीज़ें जो है हमारे डे टू डे लाइफ में चेंजेस आते हैं because of our karma. Karma की वजह से ही ये बदलाव आते रहते हैं, है ना। तो इस इंसान में पहले क्या था और अब क्या है, अब आपको वो कैसे देखते हैं, कैसे महसूस करते हैं और पहले कैसे किया करते थे। तो चलिए इनका जवाब आपको देते हैं। तो साफ-साफ आपको समझ में आ ही गया होगा कि ये तो देखिए डेविल का कार्ड आया है जो हमें बता रहा है कि ये आपका जो कनेक्शन है वो कनेक्शन कैसा है, कर्मा से जुड़ा हुआ पास्ट लाइफ कनेक्शन आप दोनों का नजर आता है। कार्मिक के लिए रीडिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है आज की, ठीक है, पाइल नंबर टू। तो कर्मा, कार्मिक लेसन्स देने के लिए, कार्मिक लेसन्स मिलने के लिए, पाने के लिए भी कभी-कभी ऐसी चीज़ें होती है। तो पास्ट में देखिए ऑप्शन का ही कार्ड आया है, सेवन ऑफ कप्स का कार्ड, ये तो हमेशा ऑप्शन की ही एनर्जी होती है। तो ऐसा लग रहा है ना गाइस कि उस वक्त जब ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आया था ना, तो ये बिल्कुल खेल खेल में आया था, यू नो क्यों? क्योंकि इनको आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन था, ये इंसान आपकी तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण महसूस कर रहा था, आपकी तरफ जो है झुकाव महसूस कर रहा था, आपकी एक तरीके की एडिक्शन इस इंसान को हुई थी और अपने एडिक्शन को पूरा करने के लिए मतलब तड़प रहा था कहीं ना कहीं ये इंसान आपकी तरफ आने के लिए। उस वक्त भी इस इंसान के पास शायद बहुत सारे ऑप्शंस थे, ये इंसान चाहते तो कहीं और चले जाते, किसी और के साथ जाकर दिल लगी कर लेते, किसी और के साथ ज़िंदगी बर्बाद कर लेते, पर इनको तो आपके पास ही आना था क्योंकि कर्मा ने जो है इनको आपकी तरफ भेजा था। तो बहुत ज़्यादा आकर्षित, आकर्षित होकर, आकर्षण की वजह से ये इंसान पहले आपकी ज़िंदगी में आया है। मतलब बहुत आप इनकी उस वक्त आप इनकी चॉइस से भी ज़्यादा मैं कह दूँ कि ज़रूरत थे, आप इनकी ज़रूरत थे उस वक्त, इनकी, इनकी जो है इस एडिक्शन को पूरा करने के लिए, इनकी इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए आपको जो है उस वक्त इस इंसान ने चुना था। तो आज की जो रीडिंग हमने पाइल नंबर वन की की थी, वहाँ पर भी कुछ ऐसा ही कुछ निकल कर आया था, यू नो कि पास्ट लाइफ कनेक्शन की वजह से ही ऑप्शन की तरह चुनना, ऐसा ही कुछ निकल कर आया था। और आज आपकी रीडिंग भी बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही, बस कुछ चेंजेस है जो चेंजेस नज़र आए हैं। तो ऑप्शन की वजह से ही आया है और लास्ट में आपको छोड़ा भी इस इंसान ने ऑप्शन की वजह से ही है, ये भी एक सच है, है ना, कि आपके साथ जब मन भर गया या आपका, आपके साथ इनका कर्मा पूरा हो गया, आपके साथ जो है आपका कर्मा इन्होंने साफ कर दिया, उसके बाद इन्होंने क्या किया कि किसी और ऑप्शन के पास चले गए, किसी और डायरेक्शन पर चले गए, किसी और नए इंसान को चुन लिया गया, किसी और रास्ते को चुन लिया, या फिर आपको धोखा दे दिया, या फिर आपको जो है इतना मजबूर कर दिया कि आप खुद इनको जो है छोड़कर चले जाओ, है ना। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने की है। तो शुरुआत में ये रिश्ता जो है एक ऑप्शन से ही शुरू हुआ है, यू नो कि आपके लिए बिल्कुल मर मिटेंगे, आपके लिए मर जाएंगे, आपके लिए दुनिया को मार देंगे, ऐसे इस तरीके का प्यार नहीं था शुरुआत में। आपको ये ध्यान देना है गाइस, ठीक है। तो हो सकता है कि उस, उस, उस चीज़ को आपने जो है बहुत गहराई से ले लिया और आप इस इंसान के जो है इस ऑप्शन को आपने जो है प्यार समझ लिया, ठीक है। तो ये होता भी है क्योंकि कोई इंसान अगर आप के लिए हद से ज़्यादा पॉजिटिव हो जाए, आपके लिए यू नो मर, जीने मरने की बातें कर ले, आपके बिना रह नहीं पाए, एक पल भी आपको छोड़े नहीं, एक पल भी जो है आपको देखे बिना रह नहीं सकता, तो इस तरीके का कोई इंसान बात करता है जो कार्मिक में करेगा ही, है ना। तो आपको लगे, लगने ही लगेगा कि ये इंसान तो मेरा परफेक्ट पार्टनर है, मुझसे बहुत प्यार करता है, है ना, सच में इनके प्यार में कोई खोट नहीं है। तो आपको जो है इन सारी चीज़ों का प्रलोभन दिया गया है शुरुआत में, ठीक है। तो अभी अगर मैं देखूँ गाइस तो इस इंसान ने जो है जिस ऑप्शन को सेलेक्ट किया है, जिस ऑप्शन को सेलेक्ट कर कर ये इंसान गए हैं, उन्हीं की तरफ आपका इस इंसान का जो है ध्यान बटा हुआ नज़र आता है। एटलीस्ट आपको तो देखने पर यही नज़र आता है कि इस इंसान ने जो है मुझे छोड़ दिया है और कहीं और जो है इन्होंने अपना निगाहें जो है फेर लिया है, इन्होंने मुंह मोड़ लिया है, इस इंसान को मेरी कदर नहीं है, ये इंसान तो बस कहीं और जो है इनका फोकस्ड है, कहीं और सिर्फ ये इंसान ध्यान दे रहा है, किसी और के जो है बारे में सोच रहा है, किसी और को जो है प्यार कर रहा है। तो आप भी जब इनको देखते हो तो आपको इनका यही जो है मुड़ा हुआ चेहरा या रूखापन आपको नज़र आ रहा है ना। तो पर अंदर क्या है, इस इस इंसान के इस रूखेपन के अंदर क्या क्या चीज़ें चल रही है? क्या ये इंसान आज भी आपको ऑप्शन की तरह देखता है या आप इनके लिए अब चॉइस बन गए हो, या आपको पसंद करने लगा है, या ये इंसान जो इस इंसान में कुछ बदलाव आए हैं? तो मैं आपको साफ साफ तरीके से बता दूंगा इसकी जो जो चेंजेस यहाँ पर हुए हैं, बहुत बेहतरीन चेंजेस आपके पर्सन के एनर्जीज में हो रहा है। किस लिए हो रहा है और किस वजह से हो रहा है, चलिए ये भी मैं आपको बता देती हूँ गाइज। सबसे पहले देखिए हमारा पहला कार्ड आया था हीलिंग का कार्ड, और हीलिंग का कार्ड हमेशा टैरोट में टेम्परेंस की एनर्जी होती है, जहाँ पर ये बताया जाता है कि ईश्वर जो है इस इंसान को परिवर्तित कर रहे हैं, ईश्वर इस इंसान को बदल रहे हैं, ईश्वर इस इंसान के अंदर की बुराइयों को ख़त्म कर रहे हैं। इस इंसान को हद से ज़्यादा ही इनके मन में तकलीफ़ें हैं, इनके मन में दर्द है, इनके मन में चोट लगी है। कई कई आपके जो पार्टनर है, मुझे तो लग रहा है कि ये बीमार तक पड़ गए हैं। बीमारी के पीछे की वजह आप जानते हो क्या है? हीलिंग तब होता है जब इंसान कुछ गलत करता है और उस गलत गल, गलती करने का अफसोस जब इंसान को होता है और वो इंसान तड़पता रहता है, है ना, कि मैं मुझसे गलती हो गई, मुझे पछतावा करना है, मुझे रिग्रेट करना है, मैंने बहुत भयंकर पाप कर दिया है, मुझे सुकून नहीं मिल रहा क्योंकि मैंने जो पाप किया है वो माफ़ी के लायक नहीं है। तो इंसान टेम्परेंस की यानी कि हीलिंग की अवस्था में तब पहुंचता है जब कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ा बुरा कोई काम इनसे हो जाता है। और इनसे एक बहुत बड़ा बुरा काम क्या हुआ था कि उन्होंने जो है आपकी कदर जो है ऐसे इस तरीके से you know आपकी कदर जहाँ पर होनी चाहिए थी, जितना आपको रिस्पेक्ट मिलना चाहिए था, जितनी आपकी वैल्यू थी, उसके बराबर जो है आपको ज़ीरो परसेंट भी वैल्यू नहीं मिली है, है ना। आप इस इंसान के लिए कभी प्रायोरिटी थे ही नहीं। तो आप देखिए ये अवेकनिंग की वजह से ही इस इंसान में जो है आपकी वैल्यू इंक्रीज हुई है, आपकी कदर हुई है, आपके प्यार को समझ रहा है और अपने पास्ट के किए गए जो जुल्म थे या कह लीजिए जो जो भी आपके साथ इन्होंने जुल्म किए हैं प्यार के मामले में, इमोशनल इमोशनली डिटैच हुआ है, इमोशनली आपको हर्ट किया है, आपकी फीलिंग्स के साथ खेला है, तो उन सारी चीज़ों का अवेकनिंग यहाँ पर हो रहा है और ये इंसान बहुत ज़्यादा पेन में है, ठीक है। अब इसी इसी एनर्जी से मिलता जुलता हमें हर्मिट का एनर्जी मिला है जो टोटली इनके अकेलेपन को दिखाता है, जो साइलेंस को दिखाता है, जो आगे मूव नहीं होने को दिखा रहा है। You know ये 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 इंसान अपने आप में इतना ज़्यादा अपने आप को कोस रहा है या फिर ये इंसान इतना ज़्यादा सुधरने के प्रोसेस में है कि इस इंसान ने जो है टोटली अपने आप को जो है अकेला रहना ही इनको पसंद है। You know ये इंटरैक्ट नहीं करते, इनको किसी से ज़्यादा घुलना मिलना, बातचीत करना इनको पसंद नहीं है। तो बहुत बहुत ब्यूटीफुल तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है all because of this karma. इस कर्मा के वजह से ही इस इंसान में ये सारे बदलाव हो रहे हैं और अपनी गलतियों का जो है पछतावा इनको हो रहा है, ठीक है। तो प्रोसेस यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ों का हो रहा है। साथ ही साथ मैं देख पा रही हूँ कि परिपक्वता भी इस इंसान में आई है, मैच्योर भी ये इंसान हुआ है, है ना। ये इंसान आ, <clears throat> ये ये कि किस लिए हुआ है गाइस, क्योंकि कल तक मैच्योरिटी कहाँ थी इस इंसान में। कल तक तो ये इंसान बस अपना काम कर रहा था आपकी ज़िंदगी में आकर, आपको दर्द देना ही इस इंसान का काम था, आपको तकलीफ देना, आपको हर्ट करना ही इस इंसान का काम था। तभी इस इंसान में वो मैच्योरिटी नहीं थी, परिपक्वता नहीं थी, ना समझ था ये इंसान, है ना। और अब देखिए इस इंसान में इस स्पिरिचुअल हीलिंग के बाद, इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद, चेंजेस के बाद इस इंसान में जो है मैच्योरिटी भी आ गई है, ये इंसान परिपक्व भी हो चुका है, ठीक है। और ये बहुत एक अच्छा साइन है, जब इंसान मैच्योर होगा तभी आपकी कदर करेगा, तभी आपके जीवन की कदर करेगा कि इनका लाइफ भी इम्पॉर्टेंट है, सिर्फ मेरी नहीं बल्कि इनकी ज़िंदगी भी इम्पॉर्टेंट है जिससे मैं खेल गया था, है ना। तो वो सारे चेंजेस होने की वजह से इस इंसान में अब इमोशनल चेंजेस क्या आए हैं ये भी बता दे, है ना। इमोशनल चेंजेस के बारे में अगर हम देखें गाइज तो ये इंसान बहुत ज़्यादा आपको, आपके, आपको लेट गो नहीं कर पा रहा। देखिए पहले तो इन्होंने आपको एक, एक ऐसा पत्थर समझकर आपको ठुकराया है और अब जो है इस इंसान को उसी पत्थर की ज़रूरत है, समझ रहे हो, यानी कि ये आपको नहीं भूल पा रहे हैं। ये जो है अपने इमोशंस को कंट्रोल करने वाली एनर्जी होती है, फीलिंग्स को कंट्रोल या दबाने की एनर्जी होती है, और उसी द, उसी उसी एनर्जी के साथ you know मन ही मन अंदर ही अंदर उसे प्यार करने वाली एनर्जी होती है, यानी कि निकाल नहीं पाना। आपको जो है ये इंसान कभी भी आउटसाइडर नहीं मानता है, यानी कि आपको कभी भी ये इंसान बाहर वाला या फिर अनजान स्ट्रेंजर की तरह नहीं देखता है। ये इंसान आपको ऐसे देखता है कि आप हमेशा जो है इनके मन के अंदर हो, आप हमेशा इनके दिल की, दिल का एक हिस्सा हो, इनकी ज़िंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा हो, बहुत प्रीशियस हो, जिसे मैं त्याग नहीं सकता, जिसे मैं भूल नहीं सकता, जिसे मैं मिटा नहीं सकता अपनी यादों से। तो इस तरीके से इन्होंने अपनी फीलिंग्स को होल्ड कर रखा है और लिमिट, लिमिट में जो है ये इंसान रहे हैं, क्योंकि लिमिट, लिमिट यहाँ पर इनको जो है ईश्वर ने ही दी है कि तुम्हारा अभी वो वक्त नहीं आया है, तुम्हारा अभी स्पिरिचुअल जो अवेकनिंग है वो पूरा नहीं हुआ है, तुम्हारा कर्मा पूरा नहीं हुआ है, तुम टोटली चेंज नहीं हुए हो, यानी कि ये अंडर प्रोसेस है, समझ रहे हो। इनकी जो ये बदलाव भावनाओं में जो चेंजेस आ रहे हैं वो प्रोसेसिंग स्टेज में है, है ना। टोटली ये कंप्लीट होकर निकल कर नहीं आए, और जिस दिन कंप्लीट होकर निकलेगा उस दिन ही जो है ये इंसान आपको अपना, अपनी फीलिंग्स जो है एक्सप्रेस करेगा, और तब जाकर इनको पता चलेगा कि आखिर आप कैसे थे, आप, आपकी वैल्यू क्या है इनकी ज़िंदगी में, है ना। तो अभी वो जस्ट अभी यहाँ पर जो है वो प्रोसेस चल रहा है। सब्र की एनर्जी आई है जो इंतज़ार और पेशेंस को दिखा रहा है। इस इंसान को अभी भी बहुत सारी चीज़ों का लेसन लर्न करना है।
बहुत सारी चीज़ों का अनुभव करना बाकी है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस इंसान में और भी बदलेंगी। उसके बाद जो है ये इंसान अपने इस लिमिट को तोड़ेगा गाइस, अपने इस जो है अपने इस जो चुप्पी को, खामोशी को, ये अपने अपने जो आ, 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 खुद ने जो है यहाँ पर एक दायरा इन्होंने सीमित कर रखा है, उस दायरे से ये कदम बाहर निकालेगा। स्ट्रेस की एनर्जी आई है जो हमें बता रही है कि बहुत तनाव है इस इंसान को, बहुत तकलीफ है इस इंसान को, माइंड और जो इनका इनकी हीलिंग नहीं हो पा रही है, समझ रहे हो, हीलिंग का प्रोसेस चल रहा है, टोटली ये इंसान हील नहीं पा हो पा रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा जो है अपने कर्मों का बोझ उठाते हुए आ, मुझे आपके पर्सन नजर आए हैं। तो स्ट्रेस के साथ फाइव ऑफ सोर्ड्स भी आई है, जो एक जो है फेलियर की एनर्जी होती है, कोशिश करने के बाद भी हारने वाली एनर्जी है होती है, और ये खुद भी जो है वही स्ट्रेस वाली एनर्जी या फिर कह लीजिए डिप्रेशन वाली एनर्जी है ना, बीमारी वाली एनर्जी, थकने वाली एनर्जी है ना, करते करते भी कहीं पर भी जो है सक्सेस हासिल नहीं होने वाली एनर्जी। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो ये इंसान बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है, समझ रहे हो। और इस तकलीफ़ों का जो है ये एक्सप्रेशन भी आपके साथ नहीं कर पा रहे, अंदर ही अंदर ये इंसान जो है उन सारी चीज़ों को झेल रहा है, उन सारी चीज़ों को जो है सारी चीज़ों को टैकल कर रहा है। आपका पर्सन अकेला है, बहुत ज़्यादा अकेलेपन की एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आई है। जो इंसान कल तक दूसरों की बातें सुनता था गाइस, कल तक जो इंसान दूसरों के दिखाए रास्तों पर चलता था, कल तक जो इंसान हमेशा कंफ्यूज रहता था है ना कि आप इनके लिए बेटर हो या नहीं, आपका प्यार इनके लिए बेटर है या नहीं, आपके साथ रिश्ता आगे बढ़ाना चाहिए या नहीं चाहिए, क्या पता इनको छोड़कर मैं किसी और के पास जाऊं तो शायद वहाँ पर मुझे अच्छे ऑप्शंस मिले, वहाँ पर मैं जो है सक्सेसफुल हो जाऊँ, आपसे खूबसूरत कोई और है, आपसे टैलेंटेड कोई और है, क्या पता मुझे इससे अच्छा लाइफ पार्टनर मिल जाएगा। तो हमेशा एक ऐसा इंसान जो कंफ्यूज रहता था, हमेशा कंफ्यूज रहता था आपको लेकर, उस इंसान की एनर्जीज में आज आप देखोगे कि ये इंसान कहीं ना कहीं you know inner voice यानी कि अपने अंतरात्मा की आवाज़ को सुन रहा है, है ना। अंतरात्मा इनसे कह रही है, है ना कि तुमने जो किया है वो सही नहीं था, तुमने जिस ऑप्शन को चुना वो गलत था, है ना, तुमने जिस इंसान को एक ऑप्शन बना कर रखा वहाँ पर तुमने एक बहुत बड़ा मिस्टेक कर दिया है। तो अब ये इंसान देखे अपने अंदर की सच्ची भावनाओं को समझने लगा है, है ना, अं-, अंदर की आत्मा की आवाज़ को सुनने लगा है कि तुम गलत हो। इनसे यहाँ पर इनर वॉइस में सिर्फ एक आवाज़ आ रही है और वो ये है कि तुम गलत इंसान हो। ईश्वर इनसे बस यही कह रहा है कि तु, ना तुम्हारा फैसला सही था, है ना, ना तुमने जिस ऑप्शन को चुना वो सही था, ना तुमने एक इंसान की ज़िंदगी ख़राब की है वो सही था। तो ये सारी कचोटने वाली आवाज़ें होती है गाइस जो ये इंसान महसूस कर रहा है, समझ रहे हो। तो बहुत परफेक्ट जो है आपका, आप अगर इनकी इनको देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये इंसान वो नहीं है जो कल था। इस इंसान में जो है वास्ट चेंजेस आ रहे हैं, वास्ट प्रोग्रेस हो रहा है, अवेकनिंग हो रहा है और ये इंसान जो है सुन रहा है, अब अपने अंदर की आवाज़ को सुनने लगा है, समझ गए। तो गाइस चलिए अब बताते हैं कि अब आने वाले दिनों में ये इंसान फिर से आपको अपना ऑप्शन बनाएगा या आपको अपना चॉइस बनाने के लिए आपकी तरफ आएगा। तो मैं आपसे कह दूं गाइस, ये इंसान डेफिनेटली अपना कर्मा ख़त्म करके हील होकर ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ आएगा गाइज। डेफिनेटली ये कदम जो है अपनी इस चुप्पी को, खामोशी को तोड़ेगा, अपने इस यू नो अकेलेपन से, आइसोलेशन से ये इंसान निकलेगा, ठीक है। वक्त लगेगा क्योंकि हर्मिट और टेम्परेंस दोनों ही ये कह रहा है, दोनों ही हमें ये बता रहा है कि इस इंसान को वक्त लगने वाला है, क्योंकि इनका ये प्रोसेस अभी चल रहा है, है ना। ये समय चल रहा है, सुधरने का समय चल रहा है, बदलने का समय चल रहा है, ताकि आप कोई ये ऑप्शन ना समझे, आपको ये अपना जीवन साथी आपको जो है वैल्यू देने लगे। इस तरीके से इस इंसान को, इस इंसान में चेंजेस होना ज़रूरी है जो हो रहा है। और जैसे ही चेंजेस ख़त्म होंगे इस इंसान को देखिए आपकी तरफ आना ही है। देखिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड आया है। मैं, मैं ये नहीं कह, कह रही आपसे कि ये इंसान, आ, यू नो एक ही बार में हील होकर, एक ही बार में ट्रांसफॉर्म होकर, आ, बहुत बड़ी जो है दावत देने के लिए आपको बुलाएगा, बहुत बड़ा जो है ऑफर लेकर आपकी तरफ आएगा, बहुत बड़े बड़ा जो है कमिटमेंट लेकर आपकी ता-, तरफ आएगा। ये इंसान स्लोली आएगा, धीरे आएगा, पर आपकी तरफ ही आएगा गाइस। इस इंसान का आना तय है, समझ रहे हो? क्योंकि किसी भी इंसान से, इंसान को अगर कोई अन्याय करता है तो उसे उसकी भरपाई करनी होती है, और वो भरपाई करने के लिए आपके पार्टनर को भी आपकी तरफ आना होगा, ठीक है। और ऑफर्स लेकर आना होगा, चाहे वो कैसा, कैसा छोटा मोटा कैसा भी ऑफर क्यों ना हो, चाहे वो कम्युनिकेशन का हो, चाहे कॉल का हो, पर इनका जो नियत होगा, इनकी जो इंटेंशन होगी, वो इंटेंशन होगी सिर्फ इस रिश्ते को फिर से वापस बनाना। जहाँ पर हमें सेवन ऑफ कप्स आया है, वहीं पर हमें एट ऑफ पेंटिकल्स आया है, जो बहुत स्ट्रांग एनर्जी है, जो ये बताती है कि इस इंसान को इस रिलेशनशिप को फिर से जोड़ना है, इस रिलेशनशिप को जो है आपके खुद के और आपके लायक बनाना है। इस इंसान में अभी जो है लायक, लायक नाम, नाम की चीज़ ही नहीं है, ये इंसान लायक नहीं है आपके लिए। Pile number two, this person is not perfect for you right now. अभी के लिए ये परफेक्ट नहीं है और कल भी ये आपके लिए परफेक्ट नहीं था, ठीक है। तो जिस इंसान ने इस रिश्ते को जो है बिल्कुल वैल्यू नहीं की है, देखिए अब जो है ये इंसान इस रिश्ते को वैल्यू देता हुआ नजर आया है, है ना। इस रिश्ते में आकर मेहनत करता हुआ नजर आया है, एफर्ट्स डालता हुआ नजर आया है, रिश्ते को बनाने की कोशिश करता हुआ नजर आया है, भले ही छोटे से ये इंसान क्यों ना स्टार्ट करे, समझ रहे हो। तो this person is definitely going to come back in your life, पर ऐसे नहीं आएगा गाइस, मैच्योरिटी के साथ आएगा, प्रोग्रेस के साथ आएगा, रिलेशनशिप को बेहतर बनाने के लिए आएगा, है ना, आपको जो है वैल्यू देने के लिए आएगा, ठीक है। पर आना पड़ेगा, आपकी कदर इस इंसान को होनी है। और वो जो चॉइस वाली जो हम बात कर रहे थे ना, वो चॉइस का जो फैक्टर है वो यहाँ पर स्टार्ट हुआ है अभी, ठीक है, कंप्लीट नहीं हुआ है इस इंसान का जर्नी। जब ये आपको आकर ये कहे कि तुम ही मेरी पसंद हो, तुमसे ही मुझे मैरिज करनी है, देखिए वो कार्ड यहाँ पर नहीं है।
जो साफ-साफ हमें बताता है कि अभी ऑन गोइंग प्रोसेस है। इन्हें धीरे-धीरे आहिस्ता आहिस्ता इन्हें कदम बढ़ाना है आपकी तरफ। धीरे धीरे आपकी वैल्यू समझ में आएगी, धीरे धीरे ये इंसान आपको इस तरीके से मिस करने लगेगा कि तब जाकर ये आपको आकर कहेगा कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी बिताना चाहता हूँ। तो उसके लिए देखिए कदम स्टार्ट हो रहा है, है ना। एक कदम ये आगे बढ़ाएगा, चाहे वो पेज के एनर्जी से क्यों ना हो, गुड न्यूज़ के एनर्जी से क्यों ना हो, और धीरे धीरे जो है रिश्ता आपका बनता जाएगा, आगे प्रोग्रेस होगा। समझ रहे हो? तो कर्मा के हिसाब से ही आपको चलना है, कर्मा के हिसाब से ही ये सारी चीज़ें काम कर रही है और आपको फोर्स नहीं करना है, आपको ज़बरदस्ती नहीं करना है किसी भी चीज़ में गाइस। कर्मा के खिलाफ अगर आप जाओगे, यूनिवर्स के खिलाफ अगर आप जाओगे, तो आपको क्या, कैसे, कैसा आपको पार्टनर मिलेगा आप जानते हो कि चलो तुम्हें बहुत जल्दबाजी है, तुम ले लो इसे, इसी कंडीशन में ले लो, ताकि ये तुम्हें आकर और दुख दे, तुम्हें आकर और दर्द दे, तुम्हें और भी ऑप्शन बनाए, है ना। तो ऐसा इंसान क्या आप चाहते हो? नहीं। आपको इंसान चाहिए तो परफेक्शन में आना चाहिए, आपकी ज़िंदगी बिगाड़ने के लिए नहीं, बल्कि आपकी ज़िंदगी बनाने के लिए और आपके रिश्ते को बनाने के लिए, यू नो, ऐसा पार्टनर आपको देगा ईश्वर, और उसके लिए जो है फोर्स करने की ज़रूरत नहीं है गाइस। समझ रहे हो? ईश्वर नहीं चाहता कि एक गलत पार्टनर आपको दे दिया जाए, है ना। आपने ऑलरेडी अपना कर्मा भुगत लिया है, देख लीजिए, देख लीजिए आपने क्या भुगता है इस इंसान के, इस इंसान की तरफ से बहुत सारे आपने जुल्म सहे हैं गाइस, है ना। और कोई इंसान किसी को अगर ऐसे ट्रीट करेगा तो आपके मन में कैसा बीता होगा, है ना, कि जिस इंसान को मैंने इतना प्यार किया, जिसके लिए अपना परिवार छोड़ दिया, अपनी फैमिली को छोड़ने के लिए राज़ी, अपने कैरियर को छोड़ने के लिए राज़ी, उसी इंसान ने जो है किसी और के लिए मुझे छोड़ दिया। तो क्या ऐसा पार्टनर आपकी ज़िंदगी में अभी इस वक्त आ जाए तो क्या आप खुश हो पाओगे? डेफिनेटली नॉट, है ना। तो एट ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी आई है जो कहीं ना कहीं इस इंसान के बंधनों को दिखा रही है, इस इंसान के जो है मुश्किलों को दिखा रही है, समस्याओं को भी दिखा रही है। तो सारी चीज़ों को सॉर्ट आउट हो जाने दो गाइस। ईश्वर कर रहे हैं, ईश्वर आपका भला चाहते हैं, आपका बुरा नहीं चाहते, है ना। तो वो प्रोसेस यहाँ पर चल रहा है ताकि जो इंसान अभी आपको ऑप्शन की तरह देख रहा था, है ना, उस इंसान में परिवर्तन शुरू हो चुका है, मैच्योरिटी आ रही है, और ये इंसान जो है आपको अपना चॉइस बनाने के लिए आए कि तुम मेरी पसंद हो, ये कहने के लिए प्रिपरेशन ज़रूरी है और वो प्रिपरेशन यहाँ पर हो रहा है गाइस। समझ गए? तो गाइस ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है। मायूस बिल्कुल नहीं होना कि हर्मिट आया है रीडिंग में, इसके, इसका मतलब है फिर देर होने वाली है, समय लगने वाला है, तो होने दो ना गाइस, होने दो, देर होने दो, है ना। तो <clears throat> ये थी गाइज आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइज तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।